दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मुझे यहां पर इस एप्लीकेशन से अभी जो है पांच सौ रुपये का लोन अप्रूवल मिल चुका है बिना किसी सिविल स्कोर के। अगर आपका सिविल स्कोर नहीं है, अगर आपका सिविल स्कोर जीरो है तो भी आप इस एप्लीकेशन से अभी पर्सनल लोन ले सकते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को इस एप्लीकेशन के बारे में पहले भी बताया था, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं लोन अप्रूव्ड हुआ है बहुत सारे लोगों का और इस एप्लीकेशन से बहुत सारे लोगों का लोन अप्रूवल भी मिला है उससे। तो कैसे आपको यहाँ पर जो इस, इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई करना है, कैसे आपको बिना सिविल स्कोर के पर्सनल लोन लेना है छोटे अमाउंट का, जैसे कि अगर आपको हजार, दो हजार, तीन हजार रुपये का लोन चाहिए तो आपको बस इस वीडियो को देखना है, ठीक है। अगर आपको ज्यादा अमाउंट चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको दूसरा एप्लीकेशन मतलब दूसरा वीडियो का भी लिंक दे दूंगा, उसको आप देख सकते हैं। लेकिन अगर आपको दो पांच हजार रुपये का लोन चाहिए तो आपको इस वीडियो को देखना है। यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, यहाँ पर मैं अगर कंटिन्यू पे क्लिक करता हूं तो मुझे यहाँ पर जो है लोन टर्म सेलेक्ट करने को कहा जाएगा, यानी कि मैं कितने दिनों के लिए लोन को लेना चाहता हूं। और लोन टर्म सेलेक्ट करने के बाद टोटली डिटेल्स में बताया जाता है। उसके बाद मेरा यहाँ पर लोन अप्रूवल मुझे मिल जाएगा। तो कैसे आपको यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ लोन अप्लाई करना है, चलिए मैं आपको आसान प्रोसेस में बताता हूं।
तो दोस्तों इस एप्लीकेशन से पर्सनल लोन अप्लाई करने के लिए, पर्सनल लोन लेने के लिए आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, देन ओपन करना है। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करके कंटिन्यू, उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा take me to sign in register का, इसके ऊपर क्लिक। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा I am new to branch, इसके ऊपर क्लिक। देन उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है। उसके बाद ऑप्शन मिलेगा नीचे रजिस्टर विथ फ़ोन नंबर का, इसके ऊपर क्लिक। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और उसके बाद रजिस्टर न्यू अकाउंट पे क्लिक करेंगे। एक ओटीपी रिसीव्ड होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे और यहाँ से आप नेक्स्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आप जो है एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। यहीं पर आपको ऑप्शन मिल जाता है लोन का और यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अप्लाई नाउ का। अभी आपको अप्लाई नहीं करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है इस एप्लीकेशन का एक कस्टमर बनना है, उसके बाद लोन अप्लाई करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, ऊपर में आपको यहाँ पर कोने में पर्सन मतलब प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। अब ये जो ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ, इस ऑप्शन को आपको कंप्लीट करना ही है, तभी आपको लोन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा प्रमोशन का, प्रमोशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको एक प्रमोशन कोड दे रखा है, जो कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे। उस प्रमोशन कोड को आपको यहाँ पर डाल देना है। देन प्रमोशन कोड डालने के बाद अप्लाई कोड पे क्लिक करके प्रमोशन कोड को अप्लाई यहाँ पर आपको कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने प्रमोशन कोड पहले ही डाल रखा है। आपको यहाँ पर प्रमोशन कोड को डाल के अप्लाई कोड पे क्लिक करके प्रमोशन कोड को अप्लाई कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है। अब आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। लोन के लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का, अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे।
आप देखिए ये जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन से अभी आप पैंसठ हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं। पहले यहाँ पर कम अमाउंट का लोन मिलता था, लेकिन अभी पाँच सौ रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं अपने डिटेल्स पर। यहाँ पर आपको कोई हिडन चार्ज और कोई इंटरेस्ट, आपको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पर आपका लोन अमाउंट जो है डायरेक्टली आपके बैंक में ट्रांसफर किया जाएगा। इसके लिए नीचे ऑप्शन मिलता है स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन का, इसके ऊपर क्लिक। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा अलाउ एक्सेस, इसके ऊपर click. Then while using the app, फिर अलाउ पे क्लिक करेंगे। आप देखिए यहाँ पर आपको आइडेंटिटी टाइप सेलेक्ट करने के लिए कहा गया है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है, aadhar card या वोटर आईडी कार्ड, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा नीचे, कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको अपने aadhar card का सेल्फ, आपको यहाँ पर aadhar card का फोटो, एक सेल्फी और पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना होता है। इसके लिए आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट का, इसके ऊपर क्लिक। देन उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप, अब देखिए यहाँ पर आपको अपने aadhar card का फ्रंट साइड का फोटो और बैक साइड का फोटो अपलोड करना है और उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड का फोटो और सेल्फी अपलोड करना है। तो यहाँ पर मैं अपने aadhar card को अपलोड करता हूँ।
अब देखिए aadhar card का फोटो अपलोड करने के बाद दोनों साइड का फोटो अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका सेल्फी कैमरा ओपन होके आ जाएगा, एक सर्कल टाइप का दिखेगा, इसमें आपको एक सेल्फी अपलोड करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपने जो डिटेल्स ऐड करा है, जो डिटेल्स आपने डाला है, उस पर आपको यहाँ पर जो है एक लोन अप्रूवल दिया जाएगा। यहाँ पर मुझे जो मेरा पैन कार्ड है उस पर मुझे यहाँ पर पांच सौ रुपये का लोन अप्रूवल दिया गया है। अब इस लोन अमाउंट को बैंक में लेने के लिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू का, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा लोन अमाउंट को यहाँ पर जो है कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद लोन अमाउंट को कितने दिनों के लिए लेना चाहते हैं वो सिलेक्ट करने का। तो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट लोन टर्म्स का, इसके ऊपर क्लिक और उसके बाद कितने दिनों के लिए आप लोन को लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आप अगर पांच सौ रुपये का लोन लेते हैं, मुझे यहाँ पर बताया गया है, तो जीएसटी मुझे यहाँ पर देना पड़ेगा बावन रुपये का। यहाँ पर मेरे अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा चार सौ अड़चालीस रुपये और यहाँ पर मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा अठारह रुपये का। टोटल मुझे रिपेमेंट करना होगा पांच सौ अठारह रुपये एक महीने के बाद, ठीक है। उसके बाद नीचे ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको बैंक डिटेल्स ऐड कर लेना है। मैंने यहाँ पर बैंक डिटेल्स ऐड कर रखा है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप बैंक डिटेल्स ऐड करना चाहेंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर बैंक का नाम सेलेक्ट करना है, किस बैंक में आपका अकाउंट है, जैसे कि आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट है, बैंक ऑफ बड़ौदा सेलेक्ट करेंगे, जिस, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर डालेंगे और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करके, सबमिट पे क्लिक करके आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर पहले ही बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है, जो कि आप ऊपर में देख सकते हैं। अब आपको बैंक को ऐड करने के बाद नीचे ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई का, अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपके सामने लोन एग्रीमेंट आता है, जिसमें आपको पूरा डिटेल्स में बताया जाता है कि आपका कितना रुपये का लोन अप्रूवल, अप्रूवल आपको मिला है,
जीएसटी कितना देना पड़ रहा है, इंटरेस्ट कितना देना पड़ रहा है, प्रोसेसिंग फी कितना देना पड़ रहा है, ये सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप एक बार रीड कर लेना आपको। उसके बाद यहाँ पर आपको एक खाली बॉक्स मिल जाता है, इसको आप टिक करेंगे। देन उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलता है एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका लोन एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर बताया गया है thank you for applying for a loan, ठीक है। आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुका है। यहाँ पर बताया गया है 12 घंटे के अंदर आपका लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा, जो बैंक अकाउंट डिटेल्स आपने यहाँ पर डाला है। तो इस प्रकार से अभी आपको इस एप्लीकेशन से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करना है। अगर आपको छोटा अमाउंट चाहिए, जैसे कि हजार, दो हजार, पांच हजार रुपये का लोन चाहिए, तो अभी आप इंस्टेंट इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। 12 घंटे का टाइम बताया जाता है, लेकिन यहाँ पर 4-5 घंटे के अंदर बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाता है। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जाके इंस्टॉल करें और उसके बाद लोन के लिए अप्लाई कर लीजिए। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।